तो आज हम ही बनाने वाले हैं ऐसा बेहतरीन chudwa जिसको खाने के बाद आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए देखते हैं हम इसको किस तरीके से बनाने वाले हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हम यूज कर रहे हैं Pigeon infrared cook and grill, जिसको यूज करने के लिए आपको इंडक्शन बेस्ड बर्तन की जरूरत नहीं है। आप कोई भी फ्लैट बेस्ड बर्तन इस पर इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें आप आसानी से टाइम और टेम्परेचर सेट कर सकते हो। तो पहले कर लेते हैं इसको ऑन और फिर दिए गए प्रीसेट मेनू से स्टर फ्राई को सेलेक्ट कर लेते हैं। आप कोई भी फ्लैट बेस्ड बर्तन इस पर रख दो और फिर पतला पोहा इसमें ऐड कर दो। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि हमारा पोहा अच्छे से क्रंची हो जाए। फिर इसको बाहर निकाल लो। अब वही बर्तन में हम तेल ऐड करेंगे और फिर उसमें फली ऐड करके इसको अच्छी तरह से भूनते जाएंगे। इसको हम फ्राई कर रहे हैं 650 डिग्रीज पर। जैसे ये फ्राई हो जाएगी तो फिर आप इसको बाहर निकाल दो। ठीक उसी तरह हम बादाम, काजू, खोपरा, किशमिश और फुले चने की दाल को भी फ्राई करके चुड़वे पर ऐड कर देंगे। ये सब चीजें ऐड हो जाने के बाद आप उसी तेल में हरी मिर्ची और फिर थोड़ा सा करिया पैक ऐड करके इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए और फिर इसमें एक चमचा हल्दी का शामिल करके थोड़ी देर के लिए भून लो। जैसे ही कुकिंग खत्म हो जाएगी तो ये ऑटो शट ऑफ हो जाएगा। अब ये पूरा मिक्सचर आप चुड़वे के ऊपर ऐड कर दो। अब एक ब्लेंडर में ऐड करेंगे सौंफ, शक्कर, काला नमक, Amchoor Powder, हस्ब जायका नमक और Chaat Masala ऐड करके इसको पीस लेंगे और ये पाउडर भी इसके ऊपर ऐड कर देंगे। जैसे ये सब चीजें इसके अंदर शामिल हो जाएंगी तो आप इसको मिक्स करना स्टार्ट कर दीजिए। ये मिक्स हो जाने के बाद आपका chudwa तैयार है। That's it. ये थी रेसिपी Delicious Chudwa की। तो आप भी अपने घर पे इसको जरूर ट्राई करिए। और Pigeon infrared cooktop available है अमेज़न और फ्लिपकार्ट पर, तो इसको चेकआउट करना मत भूलिए। Thank you so much. We will see you in the next one.